Bharat_Jodo_Nayay_Yatra का आज पैंतीसवां दिन है दोस्तों। राहुल गांधी के नेतृत्व में निकाला गया ये Bharat_Jodo_Nayay_Yatra प्रधानमंत्री मोदी के संसदीय क्षेत्र बनारस में आ पहुंची है। जिस तरीके से मोदी सरकार ने किसानों के ऊपर अत्याचार किया है, इस वक्त किसान लगातार सिंघू बॉर्डर पे हरियाणा और पंजाब से दिल्ली के अंदर कूच करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वहीं पे केंद्र सरकार द्वारा वहां पे किलों को गड़वा दिया गया है और तारों को बिछवा दिया गया है, बैरिकेडिंग कराई गई है और इससे भी किसान नहीं रुके तो उनके ऊपर छर्रे बरसाए गए, बुलेट गोली से दागा गया, आंसू गैस के गोले दागे गए और किसी भी तरीके से किसान है रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। वो अपना हक जो है मांगने के लिए केंद्र सरकार से बात करना चाहते हैं, लेकिन मोदी सरकार किसी भी तरीके से किसानों से बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है और उनके मसले को हल करने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है, क्योंकि वही मोदी सरकार ये कहती है एमएसपी थी, एमएसपी है और एमएसपी रहेगी। कि इसीलिए किसान केंद्र सरकार से ये कह रहे हैं कि मोदी सरकार जब ये कह रही है कि एमएसपी थी, है और रहेगी, तो इसका कानून प्रधानमंत्री बना दें, क्योंकि एक पॉलिसी होता है, वक्ती तौर पे होता है और इस पॉलिसी को जब ख़त्म कर दिया जाता है, किसी भी पॉलिसी को जब ख़त्म किया जाता है तो किसी को एतराज़ नहीं रहता है, लेकिन जब कानून बन जाता है तो उस कानून के ऊपर जनता को और सरकार को और तमाम लोगों को उस पर अमल करना बहुत ज़रूरी होता है। यही वजह है कि सरकार किसी भी तरीके से एमएसपी की गारंटी देने के लिए तैयार नहीं है और लगातार किसान धरना प्रदर्शन करने पर मजबूर हैं। इससे पहले जब उत्तर प्रदेश में विधानसभा का इलेक्शन था, इलेक्शन से एक साल डेढ़ साल पहले किसान लगातार एक साल से ज़्यादा सड़कों पर थे। सात सौ साढ़े सात सौ के किसानों की जानें चली गई और किसानों के ऊपर थार चढ़ा करके उनके ऊपर जानलेवा हमला किया गया, लेकिन उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई और वही किसान फिर आज सड़कों पे नजर आ रहे हैं ताकि उनका जो हक है वो मिल सके, लेकिन सरकार किसी भी तरीके से बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है। वहीं पे नौजवान अपनी नौकरी के लिए तरस रहा है और सड़कों पे भटक रहा है और नौजवानों को भी पीटा जा रहा है। ऐसे नागुफ्ता बेवक्त में राहुल गांधी एक रोशन सूरज जैसे और किरण की उम्मीद जैसे आते हैं और लोगों के हक की न्याय के लिए यात्रा करते हैं। पहला यात्रा उन्होंने पद यात्रा किया और 4000 किलोमीटर पैदल चले। उसके बाद इस वक्त राहुल गांधी कंटिन्यू यात्रा कर रहे हैं और ये यात्रा पद यात्रा और इसी तरीके से सवारी यात्रा भी है और वो लगातार सफ़र कर रहे हैं, जनता से बातचीत कर रहे हैं, गरीबों से मिल रहे हैं, किसानों से मिल रहे हैं और जिनको पर जुल्म हो रहा है हर एक लोगों से मिल रहे हैं, उनके समस्याओं के बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं, देश के अंदर क्या क्या समस्या हो सकती है, इन तमाम चीज़ों के बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि बीजेपी सरकार जो है ये उद्योगपतियों की सरकार है, ये किसानों की सरकार हो ही नहीं सकती, ये उद्योगपतियों की सरकार है। तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं इस वीडियो के ताल्लुक से, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि 2024 लोकसभा का इलेक्शन इस वक्त सर पे आ चुका है और किसकी सरकार बनेगी 2024 में, क्योंकि एक तरफ मंदिर की गंदी राजनीति है तो दूसरी तरफ मोहब्बत की दुकान है। आप किसको चूज करते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।